मित्रों, प्याज की फसल जब हमारी सत्तर दिन की हो जाती है, इस इस अवस्था में हमें इसके अंदर कौन से घुलनशील उर्वरक का इस्तेमाल करना है, इसके अंदर हमें कौन से कीटनाशक का उपयोग करना है, इन सब बातों को हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। इसके पहले आप किसान मित्र हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे द्वारा बताए हुए इस वीडियो को लाइक भी कर लीजिए। किसान मित्रों, जब हमारे फसल जब सत्तर दिन की हो जाती है, इसके पहले हमने इसके अंदर घुलनशील उर्वरक के रूप में सबसे पहली अवस्था में उन्नीस उन्नीस एन पी के दिया था और इसके बाद जब हमारे पौधे पैंतालीस से साठ दिन की अवस्था में थे, उस समय जीरो बावन चौंतीस दिया था। लेकिन अब हम जब हमारे पौधे की साइज़ इस तरह हो चुकी है और इसके अंदर फ़िलहाल मौसम परिवर्तन होने के कारण बहुत ही ज़्यादा थ्रिप्स का अटैक भी दिखाई दे रहा है। इस अवस्था में हम किसान मित्रों इसके अंदर लिक्विड उर्वरक के रूप में हम इसमें नैनो पोटास का उपयोग करेंगे और थ्रिप्स के कंट्रोल के लिए घरडा कंपनी का जो पोलिस आता है, जिसके अंदर पिप्रोनिल प्लस इमिडाक्लोप्राइड होता है, जो 40-40 परसेंट के रूप में होता है, इसका उपयोग करेंगे, जिसका रिजल्ट हमें अच्छा मिला है और यह दवाई पूरी तरह थ्रिप्स पे कंट्रोल भी कर लेती है।
पोलिस दवाई के साथ हमें क्लोरोपायरीफॉस पचास प्रतिशत ई और साइपरमेथ्रिन पाँच प्रतिशत ई फॉर्म वाली दवाई का भी यूज़ करना है। प्रिय किसान मित्रों, जब प्याज की फसल हमारी सत्तर दिन की हो जाती है तो हमें इनके कंदों के विकास के लिए नैनो पोटास का स्प्रे करना है। साथ ही इन कंदों के अच्छी ग्रोथ और अच्छी चमक के लिए इसके अंदर हमें बोरोन का भी इस्तेमाल करना है। जो भी लिक्विड फॉर्म में आता है, इसका स्प्रे हमें करने से इस पौधों के जो कंद होते हैं उनमें अच्छी चमक और पौधे के जो कंद होते हैं वो फटने की समस्याओं को रोका जा सकता है।
प्रिय किसान मित्रों, कंदों के अच्छे विकास और अच्छी ग्रोथ के लिए कैल्शियम नाइट्रेट का भी उपयोग किया जा सकता है। कैल्शियम नाइट्रेट को हम पौधों इन खेतों के अंदर छः पाँच से छः किलो पर बीघा के हिसाब से डाल सकते हैं और इसके ऊपर से हमें सिंचाई कर देनी, जिससे कि इसका रिजल्ट भी हमें अच्छा खासा मिल सकता है। प्रिय किसान मित्रों, जिस समय हमारे पौधों में कंद का विकास शुरू होता है, उस समय हमें सिंचाई में कमी नहीं आने देनी चाहिए। सिंचाई में कमी आने से हमारे पौधों में जो कंदों का विकास होता है वो थोड़ा प्रभावित हो जाता है, जिससे कि हमें जो क्वालिटी मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाती है। और जो हम उर्वरक और लिक्विड उर्वरक या ज़मीन से जो उर्वरक देते हैं वो भी सही से काम नहीं कर पाते। इसलिए हमें सिंचाई का ख़ास तौर पर ध्यान रखना है और उचित समय पर इनमें सिंचाई का प्रबंध करते रहना चाहिए।
प्रिय किसान मित्रों, खेती से संबंधित अगर आपके कुछ विचार हो तो हमें कमेंट्स ज़रूर कीजिए और हमारे द्वारा बताई हुई जानकारी आपको सही और उचित लगती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को दूसरे किसान मित्रों तक भी शेयर कीजिए। और हम आपको खेती और खेती से संबंधित बता जानकारी को बताने की कोशिश करते हैं और हम वही जानकारियाँ आप तक पहुंचाते हैं जो हम खुद हमारे फार्म पर जिन दवाइयों का यूज़ करते हैं, जिनका उपयोग करते हैं और जो दवाई और जो खाद हमारे यहाँ अच्छा रिजल्ट देते हैं, उन्हीं का हम वीडियो आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद किसान मित्रों।